सुनंदा जी का बेटा नितिन और बहू नीतिका विदेश में रहते थे। उन्होंने आज ही उन्हें दादी बनने की खबर दी थी, जिसे सुनकर सुनंदा जी बहुत खुश थी। सुनंदा जी ने ये खुशखबरी अपने पति रमाकांत जी को दिया और कहा, चलो मंदिर में प्रसाद चढ़ाकर आते हैं। नितिन की शादी के छह साल बाद मुझे ये शुभ समाचार सुनने को मिला है। सुनंदा जी फोन पर नीतिका को समझाती रहती कि बेटा अपना ध्यान रखो, वजन मत उठाना आदि आदि। नीतिका भी जी मम्मी जी मम्मी कहकर उनका मान बढ़वाता। लेकिन बच्चे इन सब चीज़ों को नहीं समझते और कम टाइम की प्रेगनेंसी में ही घूमने का प्रोग्राम बना लिया। वहां जाकर नीतिका की तबीयत खराब हो गई। नितिन तुरंत उसे डॉक्टर के पास लेकर गया। डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड करके बताया कि बच्चा तो ठीक है, लेकिन अब आपको कंप्लीटली बेड रेस्ट करना होगा। आपको अपने पास अगर कोई बड़े हैं आपके घर में तो उन्हें बुला लीजिए ताकि वो आपका अच्छे से ध्यान रख सके। नितिन ने सुनंदा जी को अपने पास आने के लिए कहा तो वो भी तुरंत ही मान गई और रमाकांत जी नितिन के पास अमेरिका चले आए। लेकिन पास में रहने पर एक दूसरे की आदतों के साथ भी हमें समझौता करना पड़ता है। जब बच्चों को अकेले रहने की आदत हो जाती है तो बड़े बुजुर्ग से उन्हें बंधन दिखाई देने लगता है। सुनंदा जी नीतिका का एक बेटी की तरह ध्यान रखती थी, उसे हिम्मत भी देती थी। लेकिन नीतिका भी सारा दिन लेट लेट कर हर काम के लिए दूसरों पर निर्भर होकर चिड़चिड़ी सी हो गई थी। अब उसे अपनी सास का कुछ समझाना नागवार लगता। वही बहू जो पहले जी मम्मी जी मम्मी करती थी, अब उनके कुछ कहने पर झुझला जाती। रमाकांत जी का सारा दिन घर पर रहना भी उसको बर्दाश्त नहीं हो रहा था। सुनंदा जी उसकी मनोस्थिति समझ रही थी। उन्हें अब लग रहा था कि जब पहले नितिन उन्हें बुलाया था, उन्हें तब आना चाहिए था, जिससे बहू को उनके साथ रहने की आदत बनी रहती। जैसे जैसे नीतिका की डिलीवरी का समय करीब आ रहा था, उसकी परेशानियां बढ़ती जा रही थी। सुनंदा जी अपनी तरफ से नीतिका का हर संभव ध्यान रखती और उसके बुरे व्यवहार को नज़रअंदाज कर देती।
एक दिन नितिका गुस्से में सुनंदा जी से बोली, आप तो मुझसे छुटकारा चाहती है। कहते हैं भूल से ज्यादा ब्याज प्यारा होता है, इसलिए आप मेरा ध्यान रखती है। अगर मुझ में और बच्चे में से डॉक्टर ने किसी एक को चुनने के लिए कहा तो आप तो मुझे ही मार जाने के लिए बोलोगी। नहीं बेटा, कैसी बात कर रही हो? नितिन भी वही बैठा था और वे भी नितिका का गलत व्यवहार बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। आज उसे बहुत गुस्सा आया। फिर भी नितिका की स्थिति को देखकर उसने बड़ी मुश्किल से अपने गुस्से पर कंट्रोल किया और नितिका से कहा,
देखो, अपने व्यवहार को तुम क्या से क्या हो गई हो। हम सब तुम्हारी परेशानी को समझ रहे हैं, तुम भी अपना व्यवहार सुधारो।
नितिन उठो ना, मुझे बहुत तेज दर्द हो रहा है, जल्दी मम्मी को उठाओ ना। नितिन अपनी मम्मी के साथ नितिका को लेकर हॉस्पिटल पहुंच गया। नितिका की हालत बहुत खराब थी। उसका चेकअप करने के बाद डॉक्टर ने आकर बताया कि शायद हम माँ और बच्चों में से किसी एक की जान ही बचा सकते हैं। नितिका दर्द से तड़पती हुई भगवान को याद कर रही थी। तभी उसे बाहर से अपनी सांस की आवाज़ सुनाई दी, जो रोते हुए बोल रही थी, डॉक्टर साहब, आप बस किसी भी तरह मेरी बहुरानी को बचा लीजिए। नितिका को ये सुनने के बाद अपनी कही हुई सारी बातें इस समय याद आ रही थी। उनकी आंखों में आंसू बहने लगे। लेकिन ईश्वर की कृपा से नितिका और बच्चा दोनों सही सलामत है। सुनंदा जी भी अब नितिका और बच्चे का पूरा ध्यान रखती थी। कुछ समय बाद उन्होंने नितिन से अपने घर वापस जाने के लिए टिकट करवाने को कहा। जब नितिका को ये बात पता चला तब उसने सुनंदा जी के आगे हाथ जोड़कर उनसे माफ़ी मांगी और बोली,
मम्मी मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, प्लीज़ आप यही रहिए अपने पोते और बच्चे के साथ, मैं आपको कहीं नहीं जाने दूंगी। अगर आप चली गई तो मैं समझूंगी कि आपने मुझे माफ़ नहीं किया।
रमाकांत जी बोले, अंत भला तो सब भला। भाई मैं तो अपना बुढ़ापा अपने पोते के साथ ही बिताऊंगी। जी बिल्कुल, मैं भी। और प्यार से नितिका का गाल थपथपा दिया।